न्यूक्लियर फिजिक्स में एक चीज़ और पढ़ना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है और आपके एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। जैसे वो क्या है, तो अगर आप जानते हैं कि चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेशन देना है, एक्सेलरेट करना है, तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा, हमें यूज करना पड़ेगा cyclotron को। तो cyclotron क्या होता है, उसका Working क्या है, प्रिंसिपल क्या है और उसका Limitations क्या है और उसका कुछ कुछ कैलकुलेशंस है जो हम आपको बताने वाले हैं। ठीक है, तो बने रहिए मेरे साथ। मेरा नाम है अरविंद कुमार, आप देख रहे हैं आपका प्यारा सा channel A K physics classes. देखिए यहाँ पर आइए, देखिए cyclotron को हम लोग पढ़ने वाले हैं। cyclotron होता क्या है, इसकी डिस्कवर जब हुई थी, हम मानते हैं कि आपको यहाँ पर लाइट नज़र आ रहा है, खैर इस पर अभी जा नहीं रहे, जब आएंगे तो लाइट को एलिमिनेट कर दिया जाएगा। ठीक है, cyclotron जब भी डिस्कवर हुआ था कब, नाइनटीन थर्टी टू में। नाइनटीन थर्टी दो साइंटिस्ट मिलकर के, ये लोग तो भगवान थे, दो साइंटिस्ट लोगों ने मिल करके इनको बनाए थे। क्या नाम था, लिविंगस्टोन और लॉरेन में, दोनों ने मिल करके। नाइनटीन थर्टी टू की बात हो रही है, आज मेरे पास है दो हज़ार बीस, इसका मतलब आज से सौ में से बारह अट्ठासी साल पहले ऐसा बताया जा चुका है। और हम लोग ऐसे इंसान हैं जो अट्ठासी साल बाद पढ़ रहे हैं, है ना। खैर मस्ती वाली बात है। देखिए ये ऐसा प्रचलित क्यों है और ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों रहता है, ये जानना चाहिए। ठीक है, तो चौक बच्चों मेरे को दे दीजिए। हम्म यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, ये ऑसिलेटर है जो मैं देना भूल गया था। ये कब काम करता है, काम कर लेता है स्मॉल इलेक्ट्रिक फील्ड में भी, अधिक से अधिक इलेक्ट्रिक फील्ड रहे तो भी और नहीं रहे तो भी, मतलब स्मॉल इलेक्ट्रिक फील्ड में ये काम कर सकता है। ठीक है, दूसरा है स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड इसको चाहिए, मतलब दो काम दो चीज़ हमको चाहिए तो हम इसका एक्सपेरिमेंट को सक्सेसफुली कर लेंगे। पहला क्या चाहिए, स्मॉल इलेक्ट्रिक फील्ड, दूसरा क्या चाहिए, और स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड। एक चीज़ आप ध्यान में रख कीजिएगा कि जब भी हम इसको क्या करेंगे, एक्सेलरेट करेंगे, तो कौन से चार्ज पार्टिकल को, इलेक्ट्रॉन को बिल्कुल नहीं, क्यों नहीं आगे बताएंगे, प्रोटॉन को, ठीक है, ड्यूटेरियम को, है ना, और भी जो चार्ज पार्टिकल है उसको, इलेक्ट्रॉन को नहीं कर सकता, क्यों नहीं, वो हम आगे बताएंगे। इसकी समझिए डिसएडवांटेजेस है, ठीक है, वो नहीं कर सकता। और ये इसका तारीफ है कि स्मॉल इलेक्ट्रिक फील्ड में भी ये काम कर लेता है चुटकी बजा के। देखिए इसका हम प्रिंसिपल क्या होता है ये बता देंगे, जरा सा Construction पर ध्यान दे लीजिए अच्छे से, ठीक है। अच्छा प्रिंसिपल जानना चाहिए, अच्छा ठीक है, प्रिंसिपल पहले बताते हैं, प्रिंसिपल पहले बताते हैं बच्चों को। देखिए जब भी कभी भी एक चार्ज पार्टिकल को एक एक्सेलरेट करना होता है, ठीक है, तो उससे पहले जो प्रिंसिपल है वो है कि अगर हमने क्या किया, एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में एक चार्ज को रखा, चार्ज को रखा, तो चार्ज जो होता है वो काइनेटिक एनर्जी गेट्स कर लेता है, वो काइनेटिक एनर्जी ऑब्जॉर्व कर लेता है, इसके कारण वो मूव करने लगता है। क्या करने लगता है, मूव। देखिए इसको डिटेल में देखिए फिगर में, ठीक है। आप आप यहाँ पर देखिए ये समझा रहे हैं। <clears throat> ये एक होल डायग्राम है, ठीक है। ये डीस वन बोला जाता है, डीस होता है सिक्का होता है, ये आधा फुटबॉल जिस तरह आप समझते हैं फुटबॉल है, फुटबॉल। तो फुटबॉल को अगर आप आधा कर दें, कैसे कर दें आधा, मतलब दो फुटबॉल को दो भाग में बांट दिए, एक को थोड़ा दूर रख दिए, दोनों के बीच में थोड़ा गैप करके रख दिए, उसी टाइप का होता है ये, ठीक है। स्फेयर है, सेमी स्फेयर के आकार का डीस होते हैं, इसको डीस बोला जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए जो हमको एक्सेलरेट करना है वो चार्ज पार्टिकल को बीच में रखते हैं। कहाँ रखते हैं? इन दोनों के गैप में। वो गैप में रखते हैं तो गैप में इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं। क्या कर अप्लाई करते हैं? Electric field. और जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो मान लीजिए कि ये क्या है, मान लीजिए कि ये कोई पॉजिटिवली चार्ज होगा, पॉजिटिवली चार्ज होगा। और इधर से देखिए ये ऑसिलेटर लगा हुआ है। ऑसिलेटर का काम क्या है, इस डीज के पोलैरिटी को बार बार चेंज कर देना, पोलैरिटी को बार बार चेंज कर देना। जैसे यहाँ पर मान लीजिए नेगेटिव होगा और यहाँ पर मान लीजिए पॉजिटिव होगा, तो ये पॉजिटिव जो है, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स वो किधर जाना चाहेगा, नेगेटिव की तरफ जाएगा। और नेगेटिव की तरफ जैसे ही जाएगा तो यहाँ पर वो क्या करेगा, चार्ज पार्टिकल्स जो है सो एक्सेलरेट होने के लिए काइनेटिक एनर्जी फील करेगा, ऑब्जर्व करेगा। कैसे ऑब्जर्व करेगा काइनेटिक एनर्जी? देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड पूरा फुलफिल है, लेकिन इस डिश के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपने गॉसिस थ्योरम में पढ़ा होगा कि स्फेयर के अंदर, होलो स्फेयर के अंदर चार्ज नहीं होता, इसी कारण वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड भी नहीं होता। तो इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड बिल्कुल नहीं है, जीरो। तो अंदर का जो इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तो वहाँ पर क्या काम करेगा, वहाँ पर काम करेगा मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से आएगा? तो इसको साउथ पोल और नॉर्थ पोल के बीच में इस पूरे डिवाइस को रखा जाता है, इसके कारण ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में आ जाता है, ठीक है। और इसका डायरेक्शन जो होता है मैग्नेटिक फील्ड का इनवर्ड होता है फ्रॉम the surface. कैसे होता है? इनवर्ड होता है। इनवर्ड को कैसे डिनोट करते हैं? क्रॉस साइन से, ठीक है। दिखाई दिया क्रॉस का साइन? हाँ दिखाई दिया। तो ये क्या हुआ, ये चार्ज पार्टिकल इसमें चला जाता है, इस तरह से चला गया। अब यहाँ पर जैसे ही गया इलेक्ट्रिक फील्ड खत्म, तो क्या लगने लगेगा? मैग्नेटिक फील्ड लगने लगेगा। क्या लगने लगेगा? Magnetic field. जैसे ही चार्ज पार्टिकल इसमें जाएगा ये एक्सेलरेट होगी और यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड खत्म हो जाएगा। और खत्म होने के कारण से और दूसरी वजह से, दूसरी वजह क्या है कि ये जो ऑक्सीलेटर लगा हुआ high high frequency oscillator, high frequency oscillator, ये ऑसिलेटर क्या करेगा, अपना पोलैरिटी बदल देगा। ऑसिलेटर क्या करेगा, अपना पोलैरिटी बदल देगा। मतलब ये नेगेटिव था तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। अब चार्ज पार्टिकल इसमें गया, और उसका पोलैरिटी बदल गया, ये पॉजिटिव नेगेटिव था तो पॉजिटिव हो गया, तो वो झट से घूमना चाहेगा। और ये कारण है कि मैग्नेटिक फील्ड के कारण से मैग्नेटिक फील्ड के कारण से वो चार्ज पार्टिकल एक सर्कुलर पाथ में ट्रेवल करेगा। वो चार्ज पार्टिकल इस तरह से ट्रेवल करेगा, ठीक है। अब मैग्नेटिक फील्ड पहले तो कम वेलोसिटी था, इसका वेलोसिटी कम था तो छोटा सा सर्कल पाथ का ट्रेवल करेगा, फिर वेलोसिटी बढ़ जाएगा तो बड़ा सा ट्रेवल करेगा पाथ को, ठीक है। तो यहाँ से निकला और अब की बार इधर जाना चाहेगा कि नहीं, क्योंकि ये अब हो गया है प्लस और ये हो गया है माइनस। तो इसमें जैसे ही जाएगा तो जैसे ही ये अंदर गया, इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड खत्म, मैग्नेटिक फील्ड काम करेगा। और मैग्नेटिक फील्ड में कोई चार्ज पार्टिकल को रखने पर क्या होता है, वो एक्सेलरेट हो जाता है, वो काइनेटिक एनर्जी गेन कर लेता है। यही तो इसका प्रिंसिपल है कि वो क्या कर लेता है, काइनेटिक एनर्जी गेन कर लेता है। और काइनेटिक एनर्जी गेन करने के कारण से उसमें क्या होता है, मोशन आ जाता है, उसमें एनर्जी आ जाता है, वो घूमना चाहता है। बट इतने देर में क्या होगा, ये ऑसिलेटर फिर से अपनी पोलैरिटी को चेंज कर देगा। मतलब ये जब अभी था माइनस, जब घूम के आया क्या था माइनस, अब क्या हो जाएगा प्लस। अब जैसे ही प्लस होगा तो ये फिर से घूम करके वापस इसमें जाएगा, और फिर इसी तरह से माइनस प्लस होते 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 चार्ज पार्टिकल इसके अंदर बहुत जोर से घूमेगा, हाई स्पीड से घूमेगा। और जब इसकी काइनेटिक एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी या तो वेलोसिटी जब मैक्सिमम हो जाएगा तो यहाँ से जो होल बना हुआ रहेगा दोनों डिश में कहीं भी एक होल रहेगा, उस होल से चार्ज पार्टिकल निकलेगी और जाकर के टारगेट से टकरा जाएगी, टारगेट के पास चली जाएगी। मतलब अगर हमको न्यूक्लियर रिएक्शन करवाना है तो चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करना पड़ेगा, और एक्सेलरेट करने के लिए हमको चाहिए, क्या चाहिए भाई, cyclotron. तो Construction तो समझ में आ गई होगी, थोड़ा थोड़ा प्रिंसिपल भी समझ में आ गया होगा। जरा ध्यान से सुनिए, एक बार और बता रहे हैं हम कि ये क्या है, cyclotron है। cyclotron में दो डीस होते हैं, डी वन और डी टू। इन दोनों को, दोनों सर को जरा सा गैप में रखा जाता है विद इन अ स्ट्रॉन्ग, या इसको बोलते हैं स्मॉल इलेक्ट्रिक फील्ड में, वीक इलेक्ट्रिक फील्ड में रख सकते हैं। तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड में ये काम नहीं करता, वीक इलेक्ट्रिक फील्ड में, ठीक है। तो वीक इलेक्ट्रिक फील्ड में जब हम इसको रख देते हैं तो ये क्या होता है भाई, ऐसे ही रख देते हैं, और इस होल सिस्टम पर, पूरे के पूरे सिस्टम पर हमने क्या किया, मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर दिया। जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड मैंने अप्लाई करने हैं पूरे सिस्टम पर, तो क्या होगा कि यहाँ पर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, मैग्नेटिक फील्ड भी होगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, चार्ज पार्टिकल्स और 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 क्या होता है कि इन दोनों डीज को कनेक्ट करके एक हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर लगाया जाता है। ऑसिलेटर का क्या काम होता है? ऑसिलेटर का काम होता है कि वो एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम में पोलैरिटी को बदल दे।
जिसके बीच में लगा हुआ है उसको प्लस और माइनस में एक्सचेंज करते रहे एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम में। यहाँ पर देखिए क्या रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम होगा। यहाँ पर टाइम होगा, जैसे ही चार्ज पार्टिकल इधर आएगी, यहाँ पर आएगी तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड खत्म हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड के कारण उसका पाथ सर्कुलर हो जाएगा, और जब तक सर्कुलर होगा तब तक ये चार्ज फ्रिक्वेंसी जो है हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर ये अपना काम कर चुका रहेगा, पोलैरिटी बदल देगा। पोलैरिटी बदल देने के कारण से ये चार्ज फिर से दूसरे डिश में जाएगा। दूसरे डिश में जाने के कारण से चार्ज पार्टिकल क्या होगा, दूसरे डिश में जाने के कारण से क्या होगा, चार्ज पार्टिकल्स में एक्सेलरेशन फिर ज़्यादा बढ़ जाएगा, और एक्सेलरेशन ज़्यादा बढ़ जाने के कारण से इसकी सर्कुलर पाथ में थोड़ा सा इंक्रीजमेंट हो जाएगी, इसकी रेडियस बढ़ते जाएगी। जितनी ज़्यादा एक्सेलरेशन बढ़ेगा, जितना एनर्जी गेन करेंगे इसको और ज़्यादा स्पीड मिलेगा, रेडियस इसका बढ़ते जाएगा। दूसरे डिश में जाने के बाद क्या होता है, पोलैरिटी चेंज हो जाता है, इसके कारण थोड़ा सा फिर एक्सेलरेट करके पहले डिश में, फिर दूसरे डिश में, फिर पहले डिश में, दूसरे डिश में, पहले डिश में, दूसरे डिश में जाते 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 एक समय ऐसा आएगा जब इसके पास high frequency high kinetic energy हो जाएगा, बहुत ज़्यादा वेलोसिटी हो जाएगा। उस समय ये बना हुआ होल जो रहेगा उस होल से निकलेगा और जाकर के टारगेट में टकरा जाएगा। ये था इसका Working, हम नोट्स में दे देंगे आपको, ठीक है। दूसरी बात हो गया आपका कि इसका Construction क्या है वो तो मैंने बता दिया। दो दो सेमी सर्कुलर और दो सेमी स्फेरिकल डिश होते हैं, ठीक है। डिश अंदर से खाली होते हैं, ठीक है। तो दोनों को एक बीच गैप में रखा जाता है और इस इस दोनों को क्या है, एक हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर से कनेक्ट किया जाता है। हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर से कनेक्ट करने के बाद क्या होता है कि इन पूरे सिस्टम को एक हाई स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में रखा जाता है। इसके कारण से क्या होता है, ये अपनी पोलैरिटी को बार बार चेंज करता है। साथ में जब मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है, जब कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है तो वो हाई एनर्जी को ले लेता है, हाई एनर्जी ऑब्जर्व करता है, काइनेटिक एनर्जी, जिसके कारण उसकी मोशन बढ़ जाती है, ठीक है। तो यहाँ तक था इसका सिंपल सी Working और Construction आप समझ सकते हैं। आगे हम लोग इसका थोड़ा सा कैलकुलेशन बताएंगे, इसके बाद इसका Limitations बताएंगे पूरा डिटेल के साथ। ओके, ज़रा ध्यान से देखिए आप, यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और मैग्नेटिक फील्ड भी है। कहाँ पर कहाँ पर भाई, अच्छा फिगर को जरा सा अच्छा से देखते हैं। हाँ, हम क्या बोल रहे हैं कि जब ये चार्ज पार्टिकल क्या होगा, इस डिश के अंदर आएगी तो इस पर फोर्स लगेगा, और चूंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और मैग्नेटिक फील्ड भी, तो फोर्स जो होगा चार्ज पार्टिकल पर वो क्या होगा, फोर्स ऑन चार्ज पार्टिकल क्या हो जाएगा, इधर तो दिख रहा होगा आपको, हाँ, फोर्स ऑन चार्ज पार्टिकल उस पर लगेगा Q into V cross B, ठीक है। V क्या है? V is the velocity. V क्या है? V is the velocity of charge particle. Charge particle जो इसमें आया ना उसका वेलोसिटी क्या होगा। अब ये चार्ज पार्टिकल क्या एक्सेलरेट होकर घूमना चाहेगी। अब देखो we cross B होता है, ठीक है। इसको अगर हम लोग लिखना चाहें तो Q V B sine theta लिखेंगे। अब चूंकि आप देखें, मैंने बताया कि जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो इनवर्ड होती है सरफेस की, क्या होती है? इनवर्ड होती है। इनवर्ड सरफेस की मैग्नेटिक फील्ड इधर होता है इसका वेलोसिटी का डायरेक्शन। भाई साहब आप तो पढ़े होंगे ना पहले, देखिए यहाँ पर अगर कोई सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है तो उसका वेलोसिटी का डायरेक्शन किधर होता है? इस जगह पे निकालना चाहे तो इधर होता है। और इसके जस्ट इनवर्ड है क्या? इनवर्ड इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन। उन दोनों के बीच में कितना डिग्री का एंगल बनेगा? नाइन्टी डिग्री। तो साइन नाइन्टी यहाँ पर पुट कर दे तो क्यू वी बी और साइन नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो Q V B sine ninety का वैल्यू वन, ये फोर्स हो जाएगा क्यू वी बी के बराबर। अब ये क्या काम कर रहा है, ये फोर्स कर क्या रहा है एक्चुअल? ये फोर्स कर रहा है उस पार्टिकल को सर्कुलर पाथ में मूव करवाने का। तो सर्कुलर पाथ में जो मूव करवाने का उसकी फोर्स होती है वो क्या होगी? वो होगी सेंट्रीपिटल फोर्स। और वो सेंट्रीपिटल फोर्स हाफ क्या बोलते हैं M V square by R के इक्वल होगा। क्या होगा? M V square by R के। तो सेंट्रीपिटल फोर्स हम लोग निकालते हैं, क्या निकालते हैं? Centripetal force. इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर ले रहा हूँ अभी कैलकुलेशन के लिए। तो सेंट्रीपिटल फोर्स इक्वल टू हम लोग जानते हैं M V square by R होता है। कितना होता है? M V square by R होता है। ये M V square by R और ये दोनों क्या होंगे? इक्वल होंगे। सो, नीचे दिखाई दे रहा है ना, ठीक है, M V square by R will be equal to Q V B. V से एक भी कैंसिल हो जाएगा, एम we equals to हो जाएंगे Q B R. M V equals to क्या हो जाएंगे? Q B R. क्या मैं मिटा दूं कैलकुलेशन के लिए फिगर को? ओके, मिटा दे रहा हूँ। मैंने इसको रफ कर दिया, आप नोट कर चुके होंगे और नहीं तो आपको नोट्स मिल जाएगा, ऐसा मेरा वादा है आपसे। तो एम we equal to इतना आ गया, इसका मतलब आर इक्वल्स टू कितना आएगा? M V by Q B, M V by Q B. ये क्या हो गया? ये हो गया आर का वैल्यू, ठीक है, ये हो गया आर का वैल्यू, मतलब जो रेडियस है उसका वैल्यू कितना आ गई? M V by Q B.
भाई साहब रेडियस किसका, तो वो रेडियस वो रेडियस जो चार्ज पार्टिकल सर्कुलर पाथ को अटेंड करती थी, उसकी उस सर्कुलर पाथ की रेडियस आ गई, ठीक है। अब हमको निकालना है भाई काइनेटिक एनर्जी। क्या निकालना है? Kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम निकालना है, फिर हमको ये भी निकालना है काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, ठीक है। अच्छा, उससे पहले हम एक चीज़ और निकाल सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी। टाइम निकालते हैं भाई साहब, कितनी टाइम लगेगी। तो time equals to distance upon time equal to, वैसे भी आप जानते हैं भाई साहब स्पीड इक्वल टू क्या जानते हैं, डिस्टेंस बाय टाइम। तो टाइम इक्वल टू क्या होगा, distance by speed, distance by speed, जिसको यहाँ पर वेलोसिटी बोल रहे हैं हम, ठीक है। तो डिस्टेंस के जगह पे हम लोग लिखेंगे पाई आर. कितना लिखेंगे? पाई आर. क्यों? क्योंकि चार्ज पार्टिकल एक सर्कुलर पाथ को अटेंड कर रही है, वो पूरा सर्कुलर नहीं है, वो हाफ सर्कुलर है, सेमी सर्कल है। और सेमी सर्कल का पेरीमीटर जितना होता है उतना ही होगा इसका डिस्टेंस। सेमी सर्कल का पेरीमीटर कितना होता है बच्चों? वो होता है पाई आर. कितना होता है? पाई आर. इसीलिए यहाँ मैंने लिखा पाई आर. स्पीड कितना है? भी, ठीक है। तो टाइम इक्वल्स टू यहाँ पर निकाल सकते हैं पाई बटे भी इंटू are का यहाँ पर वैल्यू रखिए m v by q B, v से भी कैंसिल हो जाएगा, टी इक्वल टू बचेगा pi m by q B, ठीक है। अब हम आपसे बात करने वाले हैं काइनेटिक एनर्जी की, तो बात करेंगे ही करेंगे, उससे पहले मैं आपसे ये बात करता हूँ, इस टाइम को मैंने मान लिया टाइम पीरियड। क्या मान लिया कि टाइम पीरियड होगा, और उस cyclotron को ऐसा <clears throat> ऐसा सेट किया गया कि ये जो टाइम पीरियड होगा वो टी बाई टू के बराबर होगा। जो टाइम पीरियड होगा वो टी बाई टू, मतलब टाइम पीरियड का आधा टाइम में इसकी पोलैरिटी बार बार क्या हो रही, चेंज कर जा रही है। तो ये टाइम क्या होगा, ये टाइम हो जाएंगे टी बाई टू के बराबर। तो T by two equal to हम लिख सकते हैं यहाँ पर pi m by q B. Hope करते हैं आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ से टाइम पीरियड इक्वल टू उधर लिखें, अच्छा कोई बात नहीं, थोड़ी सी कैमरा को बेंड करना पड़ेगा, कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये जो टाइम पीरियड आ गए वो एक्चुअल में कितना आ जाएंगे, टाइम पीरियड आ जाएंगे two pi m by q B, two pi m by q into B. ये टाइम पीरियड आ जाएंगे cyclotron का, इतने टाइम इंटरवल के बाद, आ, तो उस फ्रिक्वेंसी का वो ऑसिलेटर में कितने टाइम इंटरवल के बाद अपनी समय को, अपनी चार्ज को वो चेंज कर दे रहा है, पोलैरिटी को चेंज कर दे रहा है।
तो हम लोग यहाँ से अगर फ्रीक्वेंसी निकालना चाहें, frequency equal to one by time period equal to one by two pi m by Q B, two pi m by Q B. ये क्यू बी कहाँ चले जाएंगे, ऊपर, Q B by two pi m, ये होगी फ्रीक्वेंसी, ठीक है, पर सेकेंड में या तो हर्ट्ज में इसको डिनोट करते हैं। तो ये था इसका कैलकुलेशन। आप जरा आराम से देखना चाहें तो एक बार और देख सकते हैं, इसमें किसी भी तरह की प्रॉब्लम <laughs> नहीं होगी। Cyclotron में जो सेमी सर्कल सेमी स्फीयर था उसके अंदर जाने के बाद क्या होता है, मैग्नेटिक फोर्स लगता है, और मैग्नेटिक फोर्स जो चार्ज पर लगता है वो होता है Q into V cross B। मैंने बताया आपको डायरेक्शन, डायरेक्शन पर कंफ्यूज नहीं होना है, डायरेक्शन को समझना चाहिए। इसको आराम से सॉल्व करें तो Q V B sine theta आता है, यूनिट वेक्टर एन जो कि दोनों पर परपेंडिकुलर होता है। तो यूनिट वेक्टर क्या करते हैं, उसकी मॉडुलस लेने के बाद वन आ जाता है, उस पर हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर जब साइन थीटा को लेते हैं, कितना लेते हैं साइन थीटा, तो हम लोग को असमंजस में पड़ जाते हैं कि ये थीटा होगा आखिर कितना। तो वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का डायरेक्शन है। मैग्नेटिक फील्ड को मैंने प्लेन के इनवर्ड बोला है, मैग्नेटिक फील्ड को क्या बोला है, इनवर्ड, और क्या बोला है, सर्कल के पाथ में जो टेंजेंट खींचेंगे उधर होगा, उधर होगा मेरा क्या होगा, वेलोसिटी का डायरेक्शन। तो उन दोनों के बीच में नब्बे डिग्री का एंगल होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर नब्बे पुट किया। तो Q V B into one sine ninety का वैल्यू कितना होता है, वन, तो क्यू वी बी आ गया। अब सेंट्रीपिटल फोर्स किसके कारण से होता है, तो मैग्नेटिक फील्ड के कारण से होता है। तो ये दोनों इक्वल कर दिया, यहाँ से मैंने निकाल लिया आर का वैल्यू। अब टाइम इक्वल टू पता होगा आपको, डिस्टेंस बाय स्पीड होता है, स्पीड की जगह भी का वैल्यू रख के टाइम निकाल लिया। अब इसको इस तरह सेट किया गया कि जो टाइम मैंने निकाला वो टाइम पीरियड के आधे के बराबर होता है, आधे के बराबर मैंने कर दिया। T equals to time period निकाल दिए, फिर frequency equal to one by time period, इससे हमें कैलकुलेशन में ये मिल गई, ठीक है, frequency equal to Q B by two pi m मिल गई। हमें यहाँ पर दो कैलकुलेशन करने थे, टाइम पीरियड क्या होगा ये भी कर लिए। अच्छा, एक कैलकुलेशन अगर और करना चाहें तो इधर हमको मिटाना पड़ेगा, क्या मैं मिटा दूं? ओके। Cyclotron बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये आपके एग्जाम में कितने मार्क्स के रहेंगे, ये आपके एग्जाम में एट मार्क्स के रहेंगे, बी एस सी के लिए बता रहा हूँ। काइनेटिक एनर्जी हमको निकालना है मैक्सिमम कब हो जाएगी, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कब हो जाएगी, तो हाफ मास, किसका मास, जो चार्ज पार्टिकल्स हैं, इंटू we maximum का स्क्वायर, we maximum का स्क्वायर। इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम सिर्फ उसी समय होगी जब वेलोसिटी मैक्सिमम हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग half m into V maximum का वैल्यू हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, we maximum का, यहाँ से v equal to निकालेंगे तो आएगा Q B R by M, क्या आएगा भाई, Q B R by M. लेकिन ये आर क्या होगा, आर मैक्सिमम होना चाहिए उसका स्क्वायर। Are maximum मतलब उस समय जब रेडियस उसका क्या हो, मैक्सिमम हो, जब उसका रेडियस क्या हो, मैक्सिमम हो। तो यहाँ से अगर कैलकुलेशन को आगे बढ़ाना चाहे तो ये आता है one by two M into, यहाँ पर क्यू बी आर को हम लोग स्क्वायर करेंगे तो Q square B square R square होगा, Q square B square R square होगा बाई एम का स्क्वायर होगा। एक एम इसके का साथ से कैंसिल, तो हो जाएगा Q square B square R square by two. ये आएगी इसकी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, लेकिन कब, जब उसकी रेडियस क्या हो, मैक्सिमम हो। ठीक है, अगर आप चाहते हैं तो आर इक्वल टू यहाँ भी पुट कर सकते हैं, उससे हमें कोई फ़ायदा ज़्यादा मिलने वाली नहीं है। ये था इसके कैलकुलेशन। इसके बाद हम लोग जरूरत करेंगे इसकी डिसएडवांटेजेस की, इसकी क्या क्या कमी हो सकती है। ठीक है, भरोसा करते हैं कि यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। तो बच्चों आज हैं हम लोग Limitations की बात कर रहे हैं। Limitations इसके दो तरह के हैं। एक तो सबसे पहले कि इसमें चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करने का काम करता है। इसका मतलब जो अनचार्ज पार्टिकल हैं, जो न्यूट्रल पार्टिकल हैं, उसको एक्सेलरेट हम लोग नहीं कर सकते। सो Limitations इसका पहला ये होगा कि neutral particle can't be use to accelerate by the cyclotron. Okay, तो पहला मेरा यही होता है न्यूट्रल पार्टिकल। तो आपको समझ में आया होगा क्योंकि चार्ज पार्टिकल को हम एक्सेलरेट करने में यूज करते हैं, न्यूट्रल पार्टिकल को बिल्कुल भी एक्सेलरेट नहीं कर सकते। दूसरी बात दूसरी बात यह कि ये इलेक्ट्रॉन को नहीं कर सकता। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था। क्यों नहीं कर सकता भाई इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट? क्योंकि इलेक्ट्रॉन बहुत हल्का होता है। दूसरा दूसरा हम ये कह सकते हैं it can't be used for electron, be used for electron. क्यों नहीं हो सकता भाई इलेक्ट्रॉन के लिए? ठीक ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की मास आप भी जानते होंगे nine point one into ten to power minus thirty one K G होता है। और अगर इसको थोड़ा सा भी एनर्जी मिले तो ये लाइट के स्पीड में मूव करने लगेगी। लाइट के स्पीड नहीं, लेकिन लाइट के कंपेरेबल के स्पीड। और जब लाइट के कंपेरेबल के स्पीड में आ जाएगी, इसका मतलब ये जो हो गया सो कितना हो गया, अप्रॉक्स टू सी या तो C C by two, two C, three C by two कुछ होने लगा। लाइट का स्पीड कितना होता है, थ्री लाख किलोमीटर पर सेकेंड। तो उस समय क्या होगा, ठीक है, तो उस समय के लिए इसकी रेडियस बहुत ज़्यादा हो जाएगी। क्या होगी, बहुत ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, और जिसकी रेडियस बहुत ज़्यादा हो जाएगी वो हमेशा एक्सेलरेट करेगा। ठीक है, तो और वो क्या होगा, एक्सेलरेट करेगा, इसके कारण वो दोनों डीज के बाहर कभी आ ही नहीं पाएगा। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है सो घूमते रहेगा, वो गिरेगा ही नहीं, वो टारगेट से जाके टकराएगा ही नहीं, इसीलिए इलेक्ट्रॉन का यूज नहीं कर पाते। आशा करता हूँ कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। मैं अरविंद कुमार आगे आपके लिए मास डिफेक्ट को हम लाने वाले हैं। अगला लेक्चर मेरा होगा इसी कमरे में, इसी लेक्चर में, इसी बोर्ड के पास मास डिफेक्ट और साथ में बाइंडिंग एनर्जी। उसमें हम आपको ये दिखाएंगे कि मास डिफेक्ट को कैसे कैलकुलेट करते हैं और बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला कैसे डिराइव करते हैं। सो, धन्यवाद, आज के लिए इतना ही रखते हैं।